शहर की महत्वपूर्ण नाग नदी परियोजना पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, राज्य के जल संसाधन मंत्री जयंत पाटिल और विपक्षी नेता देवेंद्र फडणवीस समेत महापौर दयाशंकर तिवारी की दिल्ली में बैठक हुई, जिसमें नदी के पुनर्वास परियोजना पर चर्चा की गई। इस बार महापौर दयाशंकर तिवारी ने पत्रकारों से संवाद साधा व संपूर्ण जानकारी उनसे साझा की।
नाग नदी परियोजना केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का ड्रीम प्रोजेक्ट है, जिसके पुनर्वास के लिए फरवरी 2020 में केंद्र सरकार और जापान की वित्तीय संस्था जीका के बीच चर्चा हुई थी, लेकिन उसके बाद इस परियोजना में किसी भी प्रकार की प्रगति नहीं हुई। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने इस बारे में पहल की, जिसके बाद इस संबंध में बुधवार को दिल्ली में एक महत्वपूर्ण बैठक हुई। बैठक के दौरान वित्त सचिव को 15 दिनों के भीतर परियोजना को मंजूरी देने का निर्देश दिया गया। केंद्रीय जल मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने बैठक में कहा कि वित्त विभाग की अनुमति के साथ राष्ट्रीय नदी विकास प्राधिकरण एक महीने के भीतर एक पीएमसी की नियुक्ति करेगा। पीएमसी की नियुक्ति के बाद नदी प्रदूषण उन्मूलन परियोजना का प्रस्ताव जापानी वित्तीय संस्था जीका कंपनी को जांच के लिए प्रस्तुत किया जाएगा। इस संदर्भ में अधिक जानकारी दी महापौर दयाशंकर तिवारी ने।
नाग नदी पुनरुज्जीवन प्रकल्प हमारे nagpur के सांसद और केंद्रीय मंत्री नितिन जी गडकरी इनका ड्रीम प्रोजेक्ट है। उन्हीं की संकल्पना से साकार करके महाराष्ट्र राज्य की अनुमति लेकर के इस प्रकल्प को केंद्र सरकार के पास मंजूरी के लिए भेजा गया था। जिका नाम की जापान की एक कंपनी है, उसके माध्यम से करीब करीब 2200 करोड़ के आसपास की राशि इस प्रकल्प के लिए प्रस्तावित है। यह प्रकल्प रुड़की के आईआईटी रुड़की ने तैयार किया है और वह प्रकल्प केंद्र सरकार के पास भेजा गया। corona प्रारंभ होने के कारण करीब करीब एक वर्ष यह प्रकल्प रुका हुआ था और उस प्रकल्प को देखने के लिए जिस व्यक्ति की नियुक्ति की गई थी वह महानगर पालिका का रिटायर्ड कर्मचारी, उसकी नियुक्ति को भी corona के कार्यकाल में निरस्त कर दिया गया था। माननीय नितिन जी गडकरी, इन्होंने जो उस प्रकल्प के बारे में जानकारी ली तो एक साल से जहाँ के वहाँ स्थिति में था, उन्होंने व्यक्तिगत हस्तक्षेप करके उस प्रकल्प को गति दिलाने के लिए वित्त सचिव से बात करी तो 15 दिन में वित्त सचिव के माध्यम से वित्त मान्यता प्राप्त हो जाएगी।
परियोजना nagpur नगर निगम द्वारा कार्यान्वित की जाएगी। इस नदी में आने वाले प्रदूषित पानी को मोड़ने, प्रक्रिया करने, अपशिष्ट जल की प्रक्रिया के लिए केंद्र का निर्माण करने और शौचालय आदि के निर्माण कार्य का इस परियोजना में समावेश है, जो nagpur के लोगों के लिए महत्वपूर्ण कदम है। साथ ही इससे शहर की सुंदरता में भी इजाफा होगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.